जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज के इस वीडियो में हम इस समय जो rrb ntpc का एग्जाम हो रहा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे देश में जो भी research institute हैं उनके हेडक्वार्टर कहां पर स्थित हैं इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इससे जो पहले वाला वीडियो था उसमें मैंने इससे जुड़े हुए प्रश्नों को भी करा दिया था और उसके अलावा हमारे देश में जो भी प्रमुख ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके बारे में डिटेल में हम लोगों ने जाना था। यानी कि पिछले वीडियो में हमारे देश के जो भी प्रमुख संगठन हैं उनकी स्थापना कब हुई थी, उनका मुख्यालय कहाँ पर है और उनके वर्तमान में प्रमुख कौन है, इन सभी के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो दोनों टॉपिक को अगर हम मिला देते हैं तो इससे 50 से ज़्यादा प्रश्न आपके एनटीपीसी परीक्षा में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहले बात करेंगे उन रिसर्च सेंटर की जो कि हमारे एग्रीकल्चर से संबंधित हैं और इनसे प्रश्न सबसे ज़्यादा परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो पहले बात करेंगे सेंट्रल राइस Research Institute की, यानी कि केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उड़ीसा के कटक में मिलेगा। कहाँ पर? उड़ीसा के कटक में केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय स्थित है। तो ये भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है। फिर बात करते हैं वन अनुसंधान संस्थान की, जिसे हम लोग फॉरेस्ट Research Institute के नाम से जानते हैं। तो उत्तराखंड का जो राजधानी है देहरादून, वहां पर इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करेंगे भारतीय कृषि शोध संस्थान की, यानी कि इंडियन एग्रीकल्चरल Research Institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको मिलेगा नई दिल्ली में। इसके अलावा एक हमारा है अगरकर शोध संस्थान जो कि महाराष्ट्र के पुणे शहर में स्थित है। तो इन सभी के बारे में आपको ध्यान रखना है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में, वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में, भारतीय कृषि शोध संस्थान नई दिल्ली में, अगरकर शोध संस्थान ये आपको महाराष्ट्र के पुणे में मिलेगा। अब देखिए आपकी परीक्षा में जब प्रश्न पूछा जाएगा तो हो सकता है वहां पर शोध नाम दिया हो या फिर हो सकता है वहां पर अनुसंधान शब्द भी लिखा हो, तो इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको Unacademy के द्वारा जो 1 करोड़ रुपए के स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। तो ये जो टेस्ट है आज दिन में 12 बजे आयोजित किया जाएगा उन सभी छात्रों के लिए जो कि एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो नीचे आपको इसका लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके KV10 code use करके आप इसमें Enroll कर सकते हैं। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि अगर इसमें आपकी रैंक 1 आती है तो एक साल का आपको एसएससी का प्लस सब्सक्रिप्शन मिलेगा। रैंक अगर आपकी 2 आती है तो 6 महीने का आपको एसएससी प्लस सब्सक्रिप्शन मिलेगा। अगर आपकी रैंक 3 आती है तो फिर आपको 3 महीने का एसएससी प्लस सब्सक्रिप्शन यहाँ पर मुफ्त दिया जाएगा। बाकी अगर आपकी रैंक 4 से लेकर के 200 के बीच में आती है तो भी आपको 1000 रुपये का अमेजन वाउचर दिया जाएगा। तो इससे पहले जब एसएससी का ये कॉम्बैट टेस्ट हुआ था तो उनमें इन दो लोगों ने टॉप स्थान को हासिल किया था। तो मैं यही चाहूँगा कि आप में से कोई इन 200 में से कोई स्थान जरूर प्राप्त करें। इसके अलावा अगर आप rrb ntpc का फ्री टेस्ट देना चाहते हैं या फिर जो आने वाले समय में आरआरबी ग्रुप डी का फ्री टेस्ट है उसको देना चाहते हैं तो इसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सिंपली आपको उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है, Unacademy के ऐप के ऊपर जाना है और वहां पर KV10 code use करके इसमें आपको Enroll कर लेना है। तो जब भी टेस्ट यहां पर शुरू होने वाला होगा तो आपके मोबाइल के ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगा। और अगर आप Unacademy का कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन खरीदना चाहते हैं, चाहे वह एसएससी एग्जाम का हो, बैंक का हो, यूपीएससी का हो, तो उन सभी के लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ध्यान रखिएगा, आज यहाँ पर आखिरी डेट है, यानी कि 28 फरवरी तक अगर आप KV10 code को यूज करेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन आज के बाद अगर आप यहाँ पर कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज करते हैं और कोड यूज करते हैं KV10 तो आपको मात्र 5% का डिस्काउंट ही मिलेगा। तो अभी जाइए, लिंक पर क्लिक करिए और Unacademy के साथ में अपने सपनों को यहाँ पर पूरा करिए। आते हैं अपने टॉपिक पर। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय बागवानी अनुसंधान संस्थान की, यानी कि Indian institute of horticultural research. तो काफ़ी महत्वपूर्ण संस्थान है। इसका जो मुख्यालय है वह आपको कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में मिलेगा। कहाँ पर? कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान की, यानी कि नेशनल डेयरी Research Institute की। तो हरियाणा का एक शहर है करनाल, यहाँ पर आपको मुख्यालय मिलेगा राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान का। फिर बात करते हैं उष्णकटिबंधीय वन शोध संस्थान की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको मध्य प्रदेश के जबलपुर में मिलेगा। कहाँ पर? मध्य प्रदेश के जबलपुर में। फिर बात करते हैं भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उत्तर प्रदेश के बरेली में मिलेगा। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के बरेली में इंडियन वेटरनरी Research Institute का मुख्यालय आपको मिलेगा। तो ये सारे संस्थान भी महत्वपूर्ण हैं। इनमें जो दूसरे और तीसरे नंबर वाला है ये एनटीपीसी में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, तो इनके बारे में आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। फिर बात करते हैं केंद्रीय समुद्री मछली शोध संस्थान, यानी कि central marine fisheries research institute. तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको केरल के कोच्चि में मिलेगा। कहाँ पर? केरल के कोच्चि में आपको इसका मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं केंद्रीय एवियन अनुसंधान संस्थान की, यानी कि जो हमारी पक्षी होती हैं उनके संबंध में जो अनुसंधान कार्य किया जाता है वह आपके उत्तर प्रदेश के बरेली में होता है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के बरेली में। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं केंद्रीय शुष्क क्षेत्र शोध संस्थान की। तो ये भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है, यानी कि बात हो रही है central arid zone research institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह भी आपको राजस्थान के जोधपुर में मिलेगा। फिर बात करते हैं केंद्रीय आलू शोध संस्थान की, यानी कि सेंट्रल पोटैटो Research Institute की, और ये भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है। तो हरियाणा का जो शिमला है हरियाणा का नहीं, हिमाचल प्रदेश का जो शिमला है, ये हरियाणा नहीं है, हिमाचल प्रदेश है। तो हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी है शिमला, वहाँ पर आपको केंद्रीय आलू शोध संस्थान का मुख्यालय मिलेगा। तो केंद्रीय समुद्री मछली शोध संस्थान कोच्चि में, केंद्रीय एवियन शोध संस्थान बरेली में, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र शोध संस्थान जोधपुर में और केंद्रीय आलू शोध संस्थान ये आपको मिलेगा शिमला में। फिर बात करते हैं भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान की, यानी कि Indian Institute of Vegetable Research की। तो उत्तर प्रदेश का जो वाराणसी शहर है यहाँ पर आपको इसका मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं भारतीय मसाला शोध संस्थान की, यानी कि Indian Institute of Spices Research की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको केरल के कोझिकोड में मिलेगा। तो वैसे भी मसालों के उत्पादन में केरल सबसे प्रमुख हमारा यहाँ का राज्य है, तो मसाला शोध संस्थान का जो मुख्यालय है वह आपको केरल के कोझिकोड में मिलेगा। फिर बात करते हैं केंद्रीय कपास शोध संस्थान की। तो वैसे अगर हम लोग कॉटन की बात करते हैं तो इसके उत्पादन में पहले स्थान पे है गुजरात, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो Central Institute of Cotton Research है इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के नागपुर में है। फिर बात करते हैं भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान की, यानी कि Indian Institute of Soil Sciences की। तो इसका मुख्यालय आपको मध्य प्रदेश के भोपाल में मिलेगा। कहाँ पर? मध्य प्रदेश के भोपाल में इसका मुख्यालय स्थित है। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण संस्थान है। आगे बात करते हैं गन्ना प्रजनन संस्थान की, यानी कि शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको तमिलनाडु के कोयम्बटूर में मिलेगा। कहाँ पर? तमिलनाडु के कोयम्बटूर में इसका मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं भारतीय गन्ना शोध संस्थान की। किसकी? भारतीय गन्ना शोध संस्थान की, यानी कि Indian Institute of Sugar Cane Research की। तो इसका मुख्यालय उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आपको मिलेगा। तो दोनों में आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपसे गन्ने के प्रजनन के बारे में पूछा जाए तो उसका मुख्यालय कोयम्बटूर में है, और अगर गन्ने में रिसर्च के बारे में पूछा जाए तो वह आपको मिलेगा लखनऊ में। फिर बात करते हैं केंद्रीय उप उष्णकटिबंधीय बागवानी संस्थान की। तो वैसे ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आप रखेंगे ध्यान कि Central Institute of Sub Tropical Horticulture जो है इसका मुख्यालय उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आपको मिलेगा। फिर बात करते हैं भारतीय दाल शोध संस्थान की, यानी कि Indian Institute of Pulses Research की। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश का जो कानपुर शहर है वहां पर इसका मुख्यालय स्थित है। अब इसमें आप लोग गलती कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग अपने देश में दालों के उत्पादन में पहले राज्य की बात करें तो वो है मध्य प्रदेश। कौन है? मध्य प्रदेश है। लेकिन हमारे देश में जो Indian Institute of Pulses Research है ये आपको मिलेगा कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में। फिर बात करते हैं केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान की, यानी कि सेंट्रल टोबैको Research Institute की, और इसका जो मुख्यालय है वह आपको आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में मिलेगा। तो वैसे भी हमारे देश में तंबाकू के उत्पादन में आंध्र प्रदेश पहले स्थान पे है, तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश का जो राजमुंद्री है वहां पर इसका मुख्यालय आपको मिलेगा।
उसके बाद में बात करते हैं राष्ट्रीय चीनी शोध संस्थान की, यानी कि नेशनल शुगर Research Institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उत्तर प्रदेश के कानपुर में मिलेगा। अब दोनों के बारे में आपको यहाँ पर याद रखना है कि गन्ना प्रजनन संस्थान तमिलनाडु के कोयम्बटूर में है, भारतीय गन्ना शोध संस्थान उत्तर प्रदेश के लखनऊ में है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रीय चीनी शोध संस्थान कहाँ पर है तो उत्तर प्रदेश के कानपुर में ये आपको मिलेगा। फिर बात करते हैं केंद्रीय चमड़ा शोध संस्थान की, यानी कि सेंट्रल लेदर Research Institute की। तो ये जो अनुसंधान संस्थान है वह आपको तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में मिलेगा। कहाँ पर? तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में। फिर बात करते हैं central jute technological research institute की। तो वैसे भी आपको पता होगा कि जूट के उत्पादन में बंगाल हमारे देश में पहले स्थान पे है, तो यहीं पर बंगाल की राजधानी में आपको मुख्यालय मिलेगा central jute technological research institute की। तो केंद्रीय तंबाकू शोध संस्थान आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में, राष्ट्रीय चीनी शोध संस्थान उत्तर प्रदेश के कानपुर में, केंद्रीय चमड़ा शोध संस्थान तमिलनाडु के चेन्नई में और पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में है। यहाँ पर आपको केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी शोध संस्थान का मुख्यालय मिलेगा। अब हम लोग आते हैं चिकित्सा से संबंधित जो भी हमारे देश में Research Institute है। तो पहले बात करेंगे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की, यानी कि राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान की। तो आपको पता होगा कि जो कोविड नाइन्टीन का यहाँ पर स्ट्रेन था उसको सबसे पहले अलग किया था किसने? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ने, और इसका मुख्यालय आपको महाराष्ट्र के पुणे में मिलेगा। फिर बात करते हैं national institute of mental health and neuro sciences, यानी कि हमारे देश में जो मानसिक स्वास्थ्य के लिए राष्ट्रीय संस्थान है उसका मुख्यालय आपको कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में मिलेगा। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र की, यानी कि नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको हरियाणा के मानेसर में मिलेगा, गुरुग्राम के पास में है मानेसर, तो वहां पर आपको इसका मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र की, यानी कि national centre for disease control की, और इसका मुख्यालय आपको मिलेगा दिल्ली में। तो ये संस्थान भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान की, यानी कि नेशनल बॉटनिकल Research Institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मिलेगा। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं केंद्रीय ड्रग शोध संस्थान की, यानी कि सेंट्रल ड्रग Research Institute की, और इसका जो मुख्यालय है वह आपको उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मिलेगा। उसके बाद में बात करते हैं राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान की, यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी की, और इसका मुख्यालय आपको नई दिल्ली में मिलेगा। फिर ये भी हमारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है, इसके बारे में आपको जरूर याद रखना है, जो कि है राष्ट्रीय पोषण संस्थान, यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, और तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद में, वहां पर इसका मुख्यालय स्थित है। तो राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान लखनऊ में है, केंद्रीय ड्रग शोध संस्थान ये भी आपके लखनऊ में है, राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में, और राष्ट्रीय पोषण संस्थान ये आपको तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में मिलेगा। फिर अब हम रसायन से संबंधित यानी कि जो हमारे केमिकल से संबंधित Research institute हैं उनके बारे में आइए जानते हैं। तो पहले बात करेंगे भारतीय पेट्रोलियम संस्थान की, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उत्तराखंड के देहरादून में मिलेगा। कहाँ पर? उत्तराखंड के देहरादून में इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला की यानी कि नेशनल केमिकल लेबोरेटरी की, और इसका जो मुख्यालय है वह आपको महाराष्ट्र के पुणे में मिलेगा। उसके बाद में बात करते हैं नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि institute of nano sciences and technology. तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको पंजाब के मोहाली में मिलेगा, वैसे बहुत महत्वपूर्ण ये नहीं है। फिर बात करते हैं central salt and marine chemical research institute की, तो ये महत्वपूर्ण है यानी कि केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान, और इसका मुख्यालय आपको गुजरात के भावनगर में मिलेगा। कहाँ पर? गुजरात का वह शहर जहाँ पर लोगों के भाव थोड़े से ज़्यादा होते हैं, जिसका नाम है भावनगर। तो यहाँ पर आपको central salt and marine chemical research institute का मुख्यालय मिलेगा। फिर आइए पृथ्वी विज्ञान से जुड़े हुए जो भी हमारे देश में Research institute हैं उनके बारे में हम लोग जानते हैं। तो पहले बात करेंगे national centre for Antarctic and ocean research की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको गोवा में मिलेगा। सिंपली ये ध्यान रखिएगा, तो गोवा में एक स्थान है जिसे हम लोग वास्को डी गामा के नाम से जानते हैं, वहां पर आपको national centre for Antarctic and ocean research आपको मिलेगा। और अभी करंट अफेयर में भी ये न्यूज़ में था, तो चलिए बताइए करंट अफेयर में ये न्यूज़ में क्यों रहा था। फिर बात करते हैं national institute of ocean technology की, यानी कि हमारे देश में जो समुद्र की प्रौद्योगिकी से जुड़ा हुआ राष्ट्रीय संस्थान है उसका मुख्यालय तमिलनाडु के चेन्नई में आपको मिलेगा। फिर बात करते हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशिनोग्राफी की, यानी कि राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान की। तो इसका जो मुख्यालय है वह गोवा की राजधानी पणजी में आपको मिलेगा। तो पणजी में एक स्थान है जिसका नाम है दोना पौला, वहां पर आपको नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशिनोग्राफी का मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हाइड्रोलॉजी की, तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उत्तराखंड के रुड़की में मिलेगा। तो जल विज्ञान से जुड़ा हुआ हमारा राष्ट्रीय संस्थान है, उसका मुख्यालय आपको उत्तराखंड के रुड़की में मिलेगा। फिर बात करते हैं the energy and resources institute की। तो the energy and research institute, इसे हम लोग टेरी के नाम से जानते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ भी रहता है, तो ध्यान रखिएगा इसका मुख्यालय दिल्ली में स्थित है। फिर बात करते हैं C M E R I की, तो ये न्यूज़ में क्यों था, चलिए आप नीचे कमेंट में बताइएगा। ये नीचे कमेंट में आपको बताना है कि सी एम ई आर आई जो कि सी एस आई आर का एक Research institute है, ये न्यूज़ में क्यों था, ये आपको बताना है। तो अगर हम लोग इसकी बात करते हैं तो इसका मुख्यालय पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में मिलेगा। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में मिलेगा। फिर बात करते हैं सीडेक की, जो कि हमारे कंप्यूटर से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण संस्थान है और इसका मुख्यालय आपको महाराष्ट्र के पुणे में मिलेगा। कहाँ पर? महाराष्ट्र के पुणे में इसका मुख्यालय आपको मिलेगा। फिर बात करते हैं national institute of wind energy की। किसकी? National institute of wind energy की, यानी कि पवन ऊर्जा से जुड़ा हुआ जो राष्ट्रीय संस्थान है, इसका मुख्यालय आपको तमिलनाडु के चेन्नई में मिलेगा। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं सेंट्रल साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट ऑर्गेनाइजेशन की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको मिलेगा चंडीगढ़ में। कहां पर? चंडीगढ़ में इसका मुख्यालय मिलेगा। उसके बाद में बात करते हैं Indian institute of remote sensing की। तो ये भी एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। जो Indian institute of remote sensing है इसका मुख्यालय उत्तराखंड के देहरादून में है। कहां पर? उत्तराखंड के देहरादून में आपको इसका मुख्यालय मिलेगा। अब हम लोग हमारे देश में जो खनिज हैं उनसे संबंधित कुछ शोध संस्थानों के बारे में जानते हैं। तो पहले बात करेंगे institute of minerals and materials technology की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में मिलेगा। कहां पर? उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में आपको इसका मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं central glass and ceramic research institute की। क्या नाम है? Central glass and ceramic research institute की। तो इसका मुख्यालय पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में आपको मिलेगा। उसके बाद में बात करते हैं नेशनल मेटालर्जिकल लेबोरेटरी की। तो इसका मुख्यालय जमशेदपुर में आपको मिलेगा। कहां पर? जमशेदपुर में इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं central institute of mining and fuel research की। तो इसका मुख्यालय झारखंड के धनबाद में आपको मिलेगा। तो ये सारे भी महत्वपूर्ण हैं, इनके बारे में भी आप याद रखेंगे। फिर कुछ अन्य शोध संस्थानों की बात करते हैं, जैसे कि नेशनल जियोफिजिकल Research Institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको तेलंगाना के हैदराबाद में मिलेगा। कहाँ पर? तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में, और वहीं पर आपको नेशनल जियोफिजिकल Research Institute का मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं सेंट्रल रोड Research Institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको मिलेगा नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं हाई एल्टीट्यूड रिसर्च लैब की। तो इसका मुख्यालय जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में है। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में इसका मुख्यालय स्थित है। उसके बाद में बात करते हैं national environmental engineering research institute की। तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको महाराष्ट्र के नागपुर में मिलेगा। कहाँ पर? महाराष्ट्र के नागपुर में national environmental engineering research institute का मुख्यालय आपको मिलेगा। इसे हम लोग नीरी के नाम से जानते हैं। तो नीरी कई बार न्यूज में भी रहता है और नीरी का फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा, इसका पूरा नाम है national environmental engineering research institute और इसका मुख्यालय आपको महाराष्ट्र के नागपुर में मिलेगा। फिर बात करते हैं इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च सेंटर की। तो ये जो हमारा अनुसंधान केंद्र है उसका मुख्यालय भी आपको उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मिलेगा। कहां पर? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। उसके बाद में बात करते हैं आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान की। तो इसका जो मुख्यालय है वह उत्तराखंड के नैनीताल में है। कहां पर? उत्तराखंड के नैनीताल में Aryabhatta research institute of observational sciences का मुख्यालय आपको मिलेगा। फिर एक हमारा है film and television institute of India, तो महाराष्ट्र के पुणे में इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं भारतीय हीरा संस्थान की, यानी कि इंडियन डायमंड इंस्टीट्यूट की, तो गुजरात का जो सूरत शहर है वह हीरो की पॉलिशिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध भी है, तो यहीं पर आपको इंडियन डायमंड इंस्टीट्यूट का मुख्यालय मिलेगा। फिर बात करते हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स की, किसकी? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स की, और इसका जो मुख्यालय है वह आपको मिलेगा बेंगलुरु में। कहाँ पर? बेंगलुरु, जो कि कर्नाटक की राजधानी है, वहाँ पर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स का मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं Indian Institute of Ecology and Environment की, यानी कि जो हमारी पारिस्थितिकी और पर्यावरण से जुड़ा हुआ भारतीय संस्थान है, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय क्षय रोग संस्थान की, यानी कि नेशनल ट्यूबरकुलोसिस इंस्टीट्यूट की, तो इसका मुख्यालय कर्नाटक के बेंगलुरु में आपको मिलेगा। कहाँ पर? कर्नाटक के बेंगलुरु में इसका मुख्यालय स्थित है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की, यानी कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की, तो इसका मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। फिर बात करते हैं national institute of animal animal welfare की, तो इसका जो मुख्यालय है वह आपको हरियाणा के फरीदाबाद में मिलेगा। भारतीय विज्ञान संस्थान की बात करें, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज की बात करते हैं, तो कर्नाटक के बेंगलुरु में इसका मुख्यालय आपको मिलेगा। और आखिरी हमारा केले से जुड़ा हुआ एक अनुसंधान संस्थान है, तो इसका नाम क्या है वह आपको बताना है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये भी आपको नीचे कमेंट में बताना है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने जो भी 50 से ज़्यादा महत्वपूर्ण संस्थान थे उनके बारे में डिस्कस कर लिया है। इसे आप लोग कहीं पर नोट करके, या मैं KV Guruji dot in के ऊपर इसकी पोस्ट को प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप इसका अगर 5 से 6 बार रिवीजन कर लेंगे तो फिर आप अच्छे से इसे याद रख पाएंगे। और नीचे कमेंट में केले वाले का नाम और इसका मुख्यालय कहाँ पर है वह आपको बताना है। और जल्द ही हम लोग जो आपके एनटीपीसी का सीबीटी 2 का एग्जाम हुआ था कब 2017 में, उसके प्रश्नों को भी डिस्कस करेंगे। तो इसी प्रकार से आपको वीडियो को देखना है, दोस्तों के साथ में शेयर करना है और इसे लाइक जरूर करना है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।